तो अभी हम शिफ्ट करते हैं हमारे hs के तरफ। तो hs का आप यहाँ पे देख सकते हो। तो जैसे यहाँ पे देखो Science स्ट्रीम का मैंने पहले लिखा है यहाँ पे इंक्लूडिंग प्रैक्टिकल पेपर्स, ठीक है। तो Science स्ट्रीम का स्टार्ट करेंगे पहले प्रैक्टिकल पेपर जिनका है। तो जितना मुझे जानकारी है Science में हम लोग का जो फिजिक्स, बायोलॉजी और केमिस्ट्री इन तीन पेपर में प्रैक्टिकल थर्टी मार्क्स के एवरेज प्रैक्टिकल रहते हैं, ठीक है। तो फर्स्ट हम लोग स्टार्ट करेंगे नंबर वन जो कंडीशन दिया हुआ है हम लोग का hslc का जो तीन बेस्ट सब्जेक्ट्स कोड है, ठीक है। तो जैसे मैंने यहाँ पे पकड़ा है एक 85, 75 और 70, इन तीनों मार्क्स जो है मेरा हाईएस्ट है सपोज। तो टोटल कितना होता है 230 आउट ऑफ 300। तो 300 में मुझे हाईएस्ट कितना मिला, 230 मिला। अभी उसी को हम लोग कन्वर्ट करेंगे 50 मार्क्स पे, ठीक है। मैट्रिक का जैसे यहाँ पे आप देख सकते हो 600 का काउंटिंग हुआ ना, लेकिन hs का 600 नहीं, hs का 100 के ऊपर काउंटिंग होगा, ठीक है। आउट ऑफ 100 के ऊपर आप लोगों को मार्क्स मिलेगा। तो अभी हम लोग क्या करेंगे, उसका कैलकुलेशन करेंगे। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे जैसे 230 मिला ना आउट ऑफ 300, तो 50% हम लोग बेस्ट थ्री सब्जेक्ट का निकालेंगे। 230 डिवाइडेड बाई 300 इंटू 50, ठीक है। हमें 50 मार्क्स के ऊपर निकालना, ना कि 50%। तो 50 मार्क्स के ऊपर हमें निकालना है। तो 50 मार्क्स के ऊपर जब हम लोग निकालेंगे तो कितना आता है, 38.33, ठीक है। कैलकुलेशन करने से 38.33 आउट ऑफ 50 मार्क्स जो टोटल आपका है, इस टोटल को काउंट करना है ऐसे करके आउट ऑफ 300 होंगे आप। फिर क्या करेंगे, 230 डिवाइडेड बाई क्या करेंगे, 300 करेंगे। उसके बाद उसको इंटू क्या करेंगे, 50 करेंगे, ठीक है। 50 मार्क्स के बीच में हम लोग निकालेंगे उसको। तो कितना आया, 38.33 आउट ऑफ 50 मार्क्स। उसको हमने कॉर्नर पे लिख दिया 38.33। आप देख सकते हैं यहाँ पे 38.33 कॉर्नर पे हमने लिख दिया उसको, लिख दिया। अभी नेक्स्ट शिफ्ट करेंगे हम लोग दो नंबर पे, जो प्रैक्टिकल पेपर मार्क्स जो होंगे, तो इसमें जैसे आपका फिजिक्स, बायोलॉजी और केमिस्ट्री, तो उस पेपर तीन पेपर में से किसी दो पेपर में आप लोग का नॉर्मली प्रैक्टिकल एग्जाम होता है, ठीक है। तो उसके लिए जैसे थर्टी थर्टी सिक्सटी मार्क्स का होता है प्रैक्टिकल एग्जाम, तो सपोज इसमें आपको 50 मिला है, 25 25 करके दोनों पेपर में 50 मिला है, तो उसका कैलकुलेशन कैसे करना है, उसको 30 मार्क्स में कन्वर्ट करना है, ठीक है। जैसे 50 बाई सिक्सटी इंटू थर्टी, थर्टी मार्क्स में उसको कन्वर्ट करना है, तो 50 बाई सिक्सटी इंटू थर्टी होगा। तो जैसे 30 में आउट ऑफ 30 कितना मिल रहा है आपको, 25 मिल रहा है कैलकुलेशन करने के बाद, ठीक है। तो ये 25%, 25 मार्क्स जो है ये भी कॉर्नर पे अभी जाएगा। जैसे यहाँ पे कॉर्नर पे 25 लिखा, 25.00। नंबर 3 जो पॉइंट है अभी लास्ट नहीं है, तो 10% ऑन इंटरनल असेसमेंट। अभी इंटरनल असेसमेंट जो 10% होंगे ये टोटली बेस करेंगे आपके इस परसेंटेज के ऊपर, ठीक है। तो जैसे यहाँ पे एक मैंने एक एग्जाम्पल पे दे दिया, 8 दे दिया मैंने, जैसे यहाँ पे मैंने एक एग्जांपल पे आपको इंटरनल असेसमेंट में 8 दे दिया, ठीक है। तो अभी काउंटिंग करेंगे तीनों मार्क्स को, 38.33, 25 और 8, तो कितना कितना होता है टोटल 71.33 आउट ऑफ 90। क्योंकि यहाँ पे आपके जो 50% ऑफ बेस्ट 3 पेपर यहाँ से पचास फिफ्टी मार्क्स लिए जाएंगे, प्रैक्टिकल के 30 मार्क्स लिए जाएंगे और आपके इंटरनल असेसमेंट में 10 मार्क्स लिए जाएंगे। टोटल 90 मार्क्स होंगे, 50, 30 और 10, टोटल आपके 90 मार्क्स होंगे। तो 90 में आउट ऑफ 90 में आपको टोटल करने से कितना मिल रहा है, 71.33, ठीक है। अभी नेक्स्ट एडिशन जो फोर्थ पॉइंट है एडिशनल 10%, ये अभी टोटली बेस करेंगे आपके इस परसेंटेज के ऊपर।
इस मार्क्स के ऊपर, ठीक है। तो उसका कैलकुलेशन कैसा होगा देखिए, 71.33 डिवाइडेड बाय 90 इंटू 10 मार्क्स, इसका जो 10 मार्क्स है इसका टोटल कितना आ रहा है 7.93, ठीक है। फिर उसी 71.33 के साथ 7.93 को प्लस कर दोगे तो ये आपका आउट ऑफ 100 में मार्क्स आ जाएगा 79.26%। ये हो जाएगा आपका टोटल परसेंटेज, क्योंकि ये 100 में निकाला हमने तो 100 में ही डायरेक्ट परसेंटेज हम लोग का आ जाएगा, ठीक है। और क्ला-, क्लास 10 का हमने 600 में निकाला ना, इसलिए हमें 600 के ऊपर कन्वर्ट करके हमें परसेंटेज मतलब 100 में कन्वर्ट करना पड़ा, ठीक है। लेकिन आप लोगों का तो 100 में ही आ रहा है, जिस कारण आपको कन्वर्ट करना नहीं है, वही ऑटोमेटिक आप लोगों का परसेंटेज बन जाएगा, ठीक है। होपफुली आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। आप लोग चाहे तो वीडियो से एक स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है, वहां से आप लोग कैलकुलेशन अच्छे से देख पाओगे और घर में ट्राई खुद ही ट्राई कर पाओगे। अभी नेक्स्ट आते हैं Commerce & Arts पे, ठीक है। तो Commerce & Arts जिनका प्रैक्टिकल पेपर्स नहीं है तो उनके लिए सेम आपके जो बेस्ट 3 पेपर्स होंगे HSLC के, उसके ऊपर काउंटिंग किए जाएंगे। तो जैसे मैंने यहाँ पे 80, 90 और 70 पकड़ा है, तो टोटल कितना हो रहा है आपका प्लस करके 240 आउट ऑफ 300। तो उसका कैलकुलेशन करके 240 आउट ऑफ 300 इंटू 50 में कन्वर्ट करेंगे, जैसे Science का किया था हमने 50 में कन्वर्ट, तो करके आपको 50 में आउट ऑफ 50 मार्क्स में आपको कितना मिल रहा है यहाँ पे 40 मार्क्स, तो यह कॉर्नर पे जाएगा 40 मार्क्स, ठीक है। Second condition 40% on internal assessment, उनका था प्रैक्टिकल का 30% और 10% ऑन इंटरनल, आप दो, दोनों मिला के आप लोगों का हो जाएगा 40% ऑन इंटरनल असेसमेंट। तो इसको कैसे निकालेंगे हम लोग, 40 बाई 50 इंटू 40%, ठीक है। तो 40 बाई 50 इंटू 40% कैसे निकाला, जैसे यहाँ पे देखिए 50 के ऊपर कितना मार्क्स मिला था, मैं 40 मार्क्स मिला था, तो उसी के ऊपर बेस करके इंटरनल असेसमेंट आपका दिए जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आपका जितना मार्क्स होता है, अगर यहाँ पे 30 बाई 50 होता है तो यहाँ पे आप लिखोगे 30 बाई 50 इंटू 40, तो ये कैलकुलेशन आता है 32। फिर दोनों को प्लस करने से कितना आता है 72, मतलब 90 में आपको कितना मिला 72। तो सेम यहाँ पे उनके तरह एडिशनल 10% आएंगे, तो उनको कैसे 72 के जहाँ पे Science में जैसे मैंने कैलकुलेशन दिया था कितना मिला था 71.33 और यहाँ पे आता है 72। तो यहाँ पे जैसे एडिशनल 10% में मैंने लिखा 72 बाई 90 इंटू 10, जैसे यहाँ पे 71.33 डिवाइडेड बाई 90 लिखा, यहाँ पे आएगा 72 बाई 90 इंटू 10, तो कितना आता है 8। तो दोनों प्लस करके कितना आता है 80, मतलब आपको आउट ऑफ 100 कितना मिलेगा 80, मतलब 80% आपका हो जाएगा। तो इस तरह कैलकुलेशन होगा। तो मुझे जितना लग रहा है मैंने अच्छे से आप लोगों को समझाया है। अगर आप लोगों को कंफ्यूजन हो रहा है तो स्क्रीनशॉट लीजिए और ये कैलकुलेशन अच्छे से करिए, ठीक है। जैसे जैसे मैंने कैलकुलेशन किया सेम स्टेप में आप अपना मार्क्स जो है कैलकुलेशन करिए, तो आप लोगों का क्लियर हो जाएगा कि कितने आपको मार्क्स मिलेंगे एग्जामिनेशन में। और इंटरनल असेसमेंट मैंने जस्ट यहाँ पे एक एग्जाम्पल के लिए ये सब लिखा है, ठीक है, लेकिन जैसे मैंने लिखा है सेम ही स्कोरिंग आप लोगों का होगा। तो ये आप लोगों के मार्क्स के ऊपर बेस करके आप लोग इंटरनल असेसमेंट का कैलकुलेशन करना।
सो होपफुली स्टूडेंट्स आप लोगों को कैलकुलेशन समझ में आया होगा। अगर कंफ्यूजन लग रहा है तो एक स्क्रीनशॉट लीजिए और अच्छे से कैलकुलेशन देखिए। पूरा सिंपल कैलकुलेशन मैंने आप लोगों के लिए किया है। ये हम लोग जब कैलकुलेशन करते हैं थोड़ा ऐसे कैलकुलेशन होता है, लेकिन मैंने एकदम सिंपल तरीके से आप लोगों को पूरा फाइनल जो हम लोग कैलकुलेशन करते हैं वो कैलकुलेशन डायरेक्ट मैंने आप लोगों को दिखा दिया, जैसे हम लोग टीचर लोग कैलकुलेशन करते हैं, ठीक है। तो ऐसे ही आप लोग घर में ट्राई करिए, कैलकुलेशन करिए और अपना जो रिजल्ट है आप देख सकते हो। और नेक्स्ट वीडियो आएगा और जो जॉब लेके कंफ्यूजन अभी बच्चों के मन में आ रहा है कि गवर्नमेंट ने कहा है जो 2021 के बैच के बच्चे जॉब के लिए अप्लाई नहीं कर सकते, और टोटली गलत बात है, ऐसा उन्होंने नहीं कहा है गवर्नमेंट ने। तो उससे लेके क्लियरिफिकेशन वीडियो लेके आऊंगा जल्द ही, हो सकता है आज शाम तक आ जाएगा वीडियो। सो तब तक हमारे साथ जुड़े रहिए स्टूडेंट्स, मेरे चैनल के साथ जुड़े रहिए। So thank you students for joining me.